हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब, स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल तोमर मडली टैंग में, आज मैं आपको जो हमारा क्लास नाइट का नमबर सिस्टम रह गया था, आज मैं उससे जो पार्ट रह गया था, उससे आगे कराने जा रहे हूं, तो उसमें सबसे पहले हैं हमारा रियर नमबर, रियर नमबर वो नमबर्स होते हैं, जिमें हर टाइप के नमबर्स आ सकते हैं, जैसे माइनस की वैल्यू, प्लस की वैल्यू, पी बाई, क्यू की फोर्म, और जो रूट के अंदर भी आते हैं, जैसे रूट वान, तू, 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 और नुट पिछली वीडियो में बताय था कि जो नॉन टर्मिनेटिंग वर्ड होता है वो तब मैंने इडरेशनल नॉट्पर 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 में आते हैं और इसके जो values जो under root के अंदर होती है, जैसे under root N, इसको हम PYQ की form में नई write कर सकते, cannot write in PYQ की form, we cannot write in PYQ form, next है हमारा how to denote irrational number on number line, जो हमारे irrational numbers होते हैं, हम उनको number line पर कैसे denote कर सकते हैं, सबसे प्याला मैं को example लेते हैं, जैसे root 2, अब इस root 2 को हम कैसे number line पर denote करेंगे, एक स्क् हैं, तो BYQ को रोस्तियोरम हम इसकी साइट निकाल लेंगे, यह root 2 आजाएगी, तो इस तरह से निकल गया हमारा, जैसे 1 का square, plus 1 का square, is equal to, यह A है, यह B, C, तो AC का square, is equal to, 1 plus 1, is equal to 2, अब इसका square रटाएगे, तो यहां पर root 2 आजाएगा, तो यहां पर हमारी पर root 2 आजाए है, तो अब हम एक number line draw करते हैं, यह 0 हो गया, यह सारी minus की value का जाएगे, minus 1, minus 2, minus and stone आती रहें, उदर हमारा, 1, 2, 3 and stone, ऐसे आजाएगे, तो हमारा सबसे प्याला part हो है, 1, तो 0 से 1 ले दिया हमने, अब इसके बाद एक one है हमारा, तो इसको हम एक centimeter उत पर draw कर देंगे, ठीक अब कर देंगे, पर देंगे, तो और अप यहांप की बेसाएगे, नहीन पर सफोर करींगे अब आपकी exercise रहने थी 1.3 जिसमें मैं आपको बाद में करवाओंगी exercise 1.3 का तो वो मैं भरवाती हूँ क्योंकि वो irrational number के उपर based है Question number 7 को ऐसे decimal expenses लिखने हैं जो non-terminating हो और non-recring हो जो हमारी की rational number है वो इस तर ऐसे लिखना है कि आप जो non-terminating हो और non-recring हो तो जैसे आप लिख सकते हो 0.12 122 1222 इस तर ऐसे करके लिख सकते हो यह repeat भी हो और non-repeating भी हो रहे है कि इसमें non-recring हो रहा है कि एक part 2 आगया फिर दो बार आगया फिर 3 बार आगया तो इस तर ऐसे करके लिख सकते हैं और इस तर एक्जाम्पल लिख सकते हैं 0.10 100 100 इस तर ऐसे करके लिख सकते हैं तो यह इसके हम question number 7 में यह कुछ हो रहा है कि decimal expenses बताने जिसमें decimal वो ऐसे expenses बताने जो non-terminating हो और non-recring हो question number 8 में आपको 5 by 7 and 9 by 11 के पीच में 3 relational numbers बताने हैं तो आपने question number 2 किया था ना जिसमें 1 by 7 की फिर निकाल नीखी जो भी आपकी value की उसको 5 से multiply लगे तो आपका यहां पर answer आजाएगा ऐसे यह 9 by 11 आप 1 by 11 की तो value निकाल दो और 9 से multiply लगे तो जो भी आपको answer आजाएगा एक इसे बाद इसे बाद इसे तो तो रहां यह 2 2 2 0 2 2 2 2 2 2 2 2 2 इस था से करके value रिक सकते हैं 2 1 2 2 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 1 इसतर ऐसे आसे करके लिख सते हैं बहुत साई वेल्यूस हो जैसे जो नो टर्मिसनेतिंग होगी और साँ निलिर्च सकते हैं लान भी एक पि मेर दे सप्किस में कुछछ पॉइंक्स दियू है जो आपको बताना है कि कौन से में से irrational number है तो आप फुद ही कर लेंगे क्योंकि मैं आपको सारा पता चोगी कि irrational number क्या होते है और rational number क्या होते है अभी तो आपने root 2, root 3, root 4 इन सब को denote करना सिखाएगी आप number line पर इनको कैसे denote कर सकते हो अब यह जैसे आपकी बेंडर आजाएए 3.177 इस तरह से तो आप इसको कैसे denote करोगे number line पर तो सबसे कर देखे आद लोगे एक number line पर लोगे 0, 1, 2, 3, 4 और इसके इस साइड भी ऐसे लगा दोगे इस साइड भी ऐसे लगा दोगे अब आपका है 3.1 यह जिनकी हाँ इस किंदों के बीच में आएगा 3.1 तो आप यहाँ पर next line में 3.0, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4 और इसी तरह से 4 तक आजाओगे और इसको आप लिख दोगे ऐसे यहाँ पर और यह ऐसे अब इसके बाद 3.1, 7 यह 7, 7 बहुत बार है तो हम इसको 3.1, 7 बार इस तरह से भी लेख सकते हैं तो 3.1, 7 3.1 और 3.2 इन दोनों के पीछ में आजाएगा तो आप यहाँ से फिर से ऐसे फिर से ऐसे 3.10 और 3.2, 0 3.11, 3.2, 1, 2 3.13 और 3.17 यहाँ पर आजाएगा और 3.18 इस तरह से तो यहाँ के 3.17 है यहाँ के 3.18 है फिर से आप ऐसे इन नमबर नाइंड रो करेंगे 3.17 and 3.18 तो 3.17 यह 0 से स्टार्ट है 3.171, 3.172 and so on 3.177, 3.1778 तो यहाँ के लिए जो आपको डिनोट करनी थी यहाँ पर 3.177 तो आपका ज़वान से आएगा इस तरह से आपको नमबर नाइंड रो करनी है 4 है वो इसी पर बेस्ट है उसमें आपको इसी तरह से नमबर नाइंड रो करनी है अब है कि हम जो इर्रेशनल नमबर सोते हैं उनको कैसे एड कर सकते हैं कैसे सब्रग कर सकते हैं कैसे मुल्टिप्लाइ कर सकते हैं कैसे डिवाइड कर सकते हैं जैसे आपका 2 root 3, 2 root 7, 2 root 3 दे रखा है, ओ सॉरी, 4 root 3 दे रखा है, तो अब आप इसको कैसे add करें, तो आप क्या आप लेगे, बीच में plus plus लगा देंगे next line में, तो जो इंवे से root के अंदर मां explain value है, वो आप इकटा कर लो, 2 root 3 plus 4 root 3 plus 2 root 7, अब इसके, इसमें साथ root 3 comma ले लेए, तो 2 plus 4 root 3, तो आपका यह हो जाएगा, 6 root 3 plus 2 root 7, तो आपका इसका जो answer है, वो solve करके यह आ गया है, तो आप इसको इसको इस तरह से add कर सकते हैं, और इसी तरह जैसे हैं, आप इसको subtract कर सकते हैं, जैसे आपका यहाँ इसका minus है, तो आपके यहाँ पर minus आ जाएगा, यहाँ पर भी minus हो जाएगा, तो आप cancel क्या आएगा, 2 minus 4 minus के 2 root 3, तो आप इसको 2 root 7 minus के 2 root 3 लिख सकते हैं, अब इसमें से विए 2 common ले सकते हैं, वो भी short phone तक जाने के यह रूट 7 है, माइनस रूट 3, यहां तक भी ला सकते हैं, तो इसका यह अंसर आजाएगा, अगर आपका यह माइनस नहीं है, अगर आपका मुल्टिप्लाइं में है, तो रूट 3, मुल्टिप्लाइं 3, अब यह दो दोनों में सेम है, तो और यह भी, तो 2, 3 जा 6, अब रूट 3, मुल्टिप्लाइं रूट 3, जब आपका मुल्टिप्लाइं कर देते हैं, तो आपका आपका अंसर 3 आ लेगा, जैसे कोई भी वैल्यों 4, 5, 6 है, जैसे रूट 3 है मुल्टिप्लाइं 3, अब हम इनको एक ही जगे लिया आपके है, 3 मुल्टिप्लाइं 3, क्योंकि मुल्टिप्लाइं यह हो रही है, क्योंकि सेम है यह, इसके हमको एक ही जगे लिया है, तो यह क्या हो गया, 3 का स्क्वेर, अब इस स्क्वेर से यह कट हो गया, तो यह आपका और 3-9 जा 27, तो आपका answer 9 आ जाएगा, अगर suppose करो ये 27, root 10, अपो और वे 3 root 5 है, तो आप इसको 5 into 2 रीख सकते हो, 5 into 2, इस तरह से, फिर जो आप root 5 into root 2 करके रीख सकते हो, तो आपका root 5 है, तो आप root 5 से root 5 का cancel कर सकते हो, तो फिर आपका 3-9 जा 27, 9 root, जो आप कर क्या रहे गय क्या होगी, a plus b plus 2, root a d, अब आपको ये formula बता है, कि a plus b का Qs is equal to a square ब्लस मेen b square, 2ab, आपको ये पता है, तो आप एक की जगे क्या है root a, तो root a का square, plus b की जगे आपके वल्यूँ क्या है, root b, plus 2, a की जगे फिर से, root a, और b की जगे फिर से, root b, तो आप इससे एकटकर दोगे इससे एकट कर दोगे तो आपका a plus b plus में 2 root a गल जाएगा यह आपको formula गलना पड़ेगा, ऐसे अगर आपको यहापे minus हो जाता है तो आपको यहापे भी minus आजेगा, जैसे उसमें आपको a square plus b square minus 2 a गलता है तो इसी में दिया आपका यहापे ऐसे minus आजेगा आपकी जो exercise 1.5 है वो जो भी मैंने आपको formula बताए है या जो addition suppression बताए है, addition number की, वो इसी के पर demand है वो आप खुद करके देखना और अगर आपको कोई problem आ रही है तो please comment करके जरूर बताएगा जो 1.6 है वो भी मैं next video में ही कराऊगी